भारत की भूगोल की सीरीज में आज हम लोग का जो टॉपिक है भारत के भूगोल में हम कोशिश करेंगे कुछ महत्वपूर्ण टॉपिक को पढ़ने के लिए, जिसमें हम भारत की भूगर्भिक संरचना को पढ़ेंगे। भारत की भूगर्भिक संरचना में सबसे पहले जानने से पढ़ने से पहले हम भारत के चट्टानों के बारे में पढ़ेंगे। लेकिन चट्टानों के बारे में पढ़ने से पहले हमारे सामने आता है कि जो भारत में या पूरे विश्व के भूगोल में महाकल्प युग जो था, काल था, वो किस प्रकार था। तो जो महाकल्प युग था, इरा युग जिसे हम कहते हैं, वो चार थे। एसोजोइक को छोड़ दिया जाए तो एसोजोइक के बाद या एजोइक था, एजोइक, एजोइक के बाद पेलोजोइक, मेसोजोइक, सेनोजोइक, नियोजोइक। तो इस प्रकार से कुल चार इरा थे। पहला इरा क्या था? पेलोजोइक, मेसोजोइक, सेनोजोइक और नियोजोइक। अभी थोड़ा सा पढ़ने में कठिन लग रहा है, लेकिन जब आप इस क्रम में पढ़ते चलेंगे, इस वीडियो के क्रम में बढ़ते हुए चलेंगे, तो ये आपको कहीं ना कहीं थोड़ा सा और आसान भी लगने लगेगा। इसलिए थोड़ा सा धैर्य बना के इस वीडियो के अंत तक बने रहिएगा कॉपी कलम और मानचित्र के साथ, क्योंकि ये वीडियो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट और बहुत अहम होने वाला है। तो अगर हम बात करें इसे, अगर हम थोड़ा सा नोट्स के माध्यम से आपके साथ अध्ययन करना चाहें तो कुछ बातें आपके या हमारे सामने निकल कर आएंगी। इनमें अगर हम देखें तो क्या-क्या चीजें हमारे और आपके लिए इंपॉर्टेंट है। जैसे हमने देखा यहां पर भारत की भूगर्भिक संरचना में हम कल्प, शक, युग में बांटते हैं। युग है हमारे चार। चार युग कौन कौन है लिख लीजिएगा, पैलियोजोइक, मेसोजोइक, सेनोजोइक और नियोजोइक। नियोजोइक को नूतन कल्प कहा जाता है, ये चतुर्थ युग होता है। पहला युग क्या है? पैलियोजोइक, दूसरा युग मेसोजोइक, तीसरा युग सेनोजोइक, चौथा युग नियोजोइक है। तो यहां पर युग हो गए चार। इन युगों को शक में बांटा गया है। शक का मतलब यह है, पहले पैलियोजोइक के पहले क्या था? एजोइक था। पैलियोजोइक के पहले क्या था? एजोइक था। एजोइक को दो भागों में बांटा गया, आर्कियन और प्री कैम्ब्रियन। आर्कियन और प्री कैम्ब्रियन। आर्कियन में आर्कियन क्रम की चट्टान बनी थी, जो आर्कियन इरा था। आर्कियन पीरियड में कौन सी चट्टान बनी थी? आर्कियन क्रम की चट्टान बनी थी। कैसी चट्टान बनी थी? आर्कियन क्रम की चट्टान बनी थी। वहीं प्री कैम्ब्रियन काल में क्या बना था? धारवाड़, कुडप्पा, बिंधन क्रम की चट्टानें बनी थी। उसके बाद सबसे पहले आपका प्रथम युग शुरू होता है। प्रथम युग क्या है आपका? पैलियोजोइक। क्या है? पैलियोजोइक। ये छह भागों में बटा है। देखिए एक दो तीन चार पांच छह, छह भाग में बटा है। Cambrian, Ordovician, Silurian, Devonian, Carboniferous और परमिनियन। इसके बाद इसमें दूसरा आता है द्वितीय युग मेसोजोइक का। ऊपर था पैलियोजोइक, अब ये मेसोजोइक है। देख रहे हैं ये पेलियोरिक था, अब ये मेसोजोइक की तरफ आ रहे हैं। मेसोजोइक में क्या है? ट्रियासिक, जुरासिक, क्रिटेशियस। कौन कौन है देख लीजिए। पहला ट्रियासिक है, दूसरा क्या है? जुरासिक है, और तीसरा इसमें क्या है? क्रिटेशियस है। अब ऊपर में देखें अगर कार्बनीफेरस से लेकर जुरासिक तक, मतलब अगर हम यहाँ पे बात करें कार्बनीफेरस से लेकर जुरासियस तक गोंडवाना क्रम की चट्टान बनी। कौन सी चट्टान बनी? गोंडवाना क्रम की चट्टान बनती है। वहीं क्रिटेशियस की अगर हम बात करें, इसमें दक्कन ट्रैप का निर्माण होता है। फिर उसके बाद तृतीय युग आता है जिसे हम सेनोजोइक कहते हैं। क्या कहते हैं? सेनोजोइक। सेनोजोइक चार भागों में बांटा है। कितने भागों में? सेनोजोइक चार भागों में बांटा है। कौन कौन? देखिएगा, पहला इयोसीन, ओलिगोसीन, मायोसीन और प्लायोसीन। इयोसीन को अगर हम छोड़ दें तो दूसरा से अगर हम शुरू करें यहां पे ओलिगोसीन में, तो महान हिमालय बना था, लिखते चलिएगा। मायोसीन में मध्य हिमालय का निर्माण हुआ था। प्लायोसीन में शिवालिक हिमालय का निर्माण हुआ था। उसके बाद प्लिस्टोसीन हिमयुग आ जाता है। उसके बाद सॉरी चतुर्थ युग में चलते हैं। तो चतुर्थ युग क्या है आपका? चौथा युग। चौथा युग जो है नियोजोइक है। क्या है? नियोजोइक है। इसमें प्लिस्टोसीन और होलोसीन थे, प्लिस्टोसीन और हिलोसीन थे। इसमें कई बार देखिए तीसरे युग में ही प्लिस्टोसीन, लेकिन प्लिस्टोसीन होलोसीन किसमें थे? वो चतुर्थ युग में आ जाते हैं। अलग अलग किताबों में आपको अलग अलग पढ़ने को मिलते हैं। इस प्रकार आपको क्रम याद करना होगा। ऊपर से अगर हम आए Archaean, pre Cambrian, Cambrian, Ordovician, Silurian, Devonian, Carboniferous, Permian, Triassic, Jurassic, Cretaceous, Eocene, Oligocene, Miocene, Pliocene, Pleistocene और होलोसीन। ये बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लिए, इसे क्रम में पढ़ेगा, नोट्स आप पढ़ लेंगे, शॉर्ट नोट्स है जो परीक्षा के लिए इंपॉर्टेंट है, ये शॉर्ट नोट्स आप जरूर पढ़िएगा क्योंकि यहाँ से आपके सवाल खूब सारे झोला भर भर के आते हैं। अब यहाँ पे चट्टानों की विशेषताएं हैं और इस चट्टानों को आगे भी हम पढ़ेंगे। चट्टान की बात करें तो जो अर्कियन क्रम की चट्टान जिसका निर्माण अर्कियन युग में हुआ था, अर्कियन काल में हुआ था। अब इसमें क्या है, ये ग्रेनाइट और नीस से निर्मित है। इनकी आधारभूत चट्टानें थी क्योंकि सबसे पहले पृथ्वी पर जो चट्टान बनी, भारत में जो चट्टान बनी वो सबसे पहले क्या थी, आर्कियन क्रम की चट्टानें थी और ये लावा के ठंडा होने से बनी थी, इसलिए ये आग्नेय शैल थी। मतलब ये क्या थी, ग्रेनाइट और नीस थी और इसमें खनिज थे, लेकिन इसका दोहन कठिन था। कठिन इसलिए था, ये नीचे दबती चली गई इसलिए इनका दोहन नहीं हो सका, लेकिन इसमें खनिज पर्याप्त मात्रा में था। फिर धारवाड़ क्रम की चट्टानें बनती है जो कर्नाटक के आसपास आपको देखने को मिलती है। इसमें क्या था, ये जीवाश्म रहित चट्टान थे, ये अवसादी चट्टान थे, ये प्राचीनतम चट्टान थे, इसमें खनिज था, दोहन भी संभव था। इसके क्या है, दोहन, धारवाड़ क्रम की चट्टान है जिसका निर्माण प्री कैम्ब्रियन काल में हुआ था। देखिए प्री कैम्ब्रियन, प्री कैम्ब्रियन काल में भी कुडप्पा बना था, कुडप्पा क्रम की चट्टान। इसमें क्या थी, चूना पत्थर था, जीवाश्म रहित था और ये अवसादी शैल था। बिंधन क्रम चट्टान विशेषता क्या थी, ये लाल बलुआ पत्थर थे, चूना पत्थर भी था, ये जीवाश्म युक्त अवसादी चट्टान थे। अब ये खनिज नहीं था इसमें, जिससे लिए इसका भवन निर्माण में इस्तेमाल होता था। तो कहीं ना कहीं ये आप सभी के लिए जानना जरूरी है। अब हम जानेंगे कि भारतीय चट्टानों का वर्गीकरण। अब हम देखेंगे भारतीय चट्टानों का वर्गीकरण। तो यहां पर अगर हम चाहे लिख लें भारतीय चट्टानों का वर्गीकरण, भारतीय चट्टानों, अच्छा ऐसे लिख लेते हैं सीधा, चट्टानों का वर्गीकरण सही रहेगा ना, ताकि आपको समझना भी आसानी रहेगा। चट्टानों का वर्गीकरण, किसकी चट्टानों का वर्गीकरण कर रहे हैं हम? भारत के चट्टानों का हम वर्गीकरण बात कर रहे हैं, ठीक है। किसकी हम, क्योंकि देखिए यहां से सवाल आपकी परीक्षा में आते हैं और हम चाहेंगे अगर आपके परीक्षा में जहां से सवाल आते हैं उन चीजों को आपको पढ़ना काफी हद तक जरूरी हो जाता है। अब आइए इसको भी हम लोग पढ़ेंगे, इसको भी समझने का प्रयास करेंगे। भारतीय चट्टानों को वर्गीकरण करेंगे तो सात भागों में बांटा गया। कौन कौन? आर्कियन क्रम की चट्टान, देखिएगा आप लोग, आर्कियन क्रम की चट्टाने हैं, धारवाड़ क्रम की चट्टाने हैं, कुडप्पा क्रम की चट्टाने हैं, बिंधन क्रम की चट्टाने हैं, गोंडवाना क्रम की चट्टाने हैं, दक्कन ट्रैप है, टर्शियरी क्रम की चट्टाने हैं। तो सात भागों में बांटा गया है। तो अब आप हेडिंग बनाएंगे, सबसे पहला जो आपकी परीक्षा के लिए उपयोगी है। लेकिन अगर हम मानचित्र में देखें तो सबसे पहले कहेंगे सर ये आर्कियन क्रम की चट्टाने हमें कहाँ मिलती हैं? आर्कियन क्रम की चट्टाने। अब दक्कन ट्रैप देखिए, ये क्षेत्र जो है आपका, ये दक्कन ट्रैप है। यहाँ पे धारवाड़ क्रम की चट्टानें थोड़ा सा यहाँ मिल जाएंगी, थोड़ा सा यहाँ आपको मिल जाएंगी। अब बिंधन क्रम चट्टानें, तो यहाँ देखिए ये क्षेत्र जो है यहाँ पे बिंधन क्रम की चट्टानें मिल जाएंगी। अभी मैप में आपको मैं दिखा दूंगा। गोंडवाना क्रम की चट्टान भी मैं मानचित्र में एक बार मैं आपको दिखा दूंगा, उसके बाद मैं आगे पढ़ाऊंगा। पहले तो आप देखने का प्रयास, समझने का प्रयास करिए। हो सकता है अगर आपका कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा तो हमारे लिए भी अच्छा होगा और आपके लिए भी अच्छा होगा। ये नोट्स आपको मिल जाएगा, आप टेलीग्राम पे देख लीजिएगा, और ये मेरे द्वारा सभी क्लासेज आपको निःशुल्क मिल जाएंगी। अब देखिए यहाँ पे कुछ कलर्स हैं, इस कलर्स के माध्यम से, सॉरी एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, सॉरी एक मिनट। अगर हम यहाँ पे देखें तो देखिए सबसे पहले अगर हमारे मन में आएगा सर बिंधन की चट्टानें कहाँ पे हैं, तो देखिए ये है आपकी, या लाल देख रहे हैं वाला, ये है आपकी बिंधन क्रम चट्टानें यहाँ पे हैं। ये कलर देख रहे हैं, ये बिंधन क्रम की चट्टानें यहाँ पर फैली हुई हैं। थोड़ा सा देखेंगे बिंधन क्रम की चट्टानें यहाँ पर भी हैं। फिर दक्कन ट्रैप, दक्कन ट्रैप कहाँ पे है, तो ये देखिए ये दक्कन ट्रैप है आपका, ये कर्नाटक वाला बेल्ट देख रहे हैं आप, ये दक्कन ट्रैप है। धारवाड़ क्रम की चट्टानें देखिए, ये देखिए ये धारवाड़ क्रम की चट्टानें आपको थोड़ी सी दिख जाती हैं। कौन सी धार, ये धारवाड़ क्रम चट्टानें यहाँ भी हैं, थोड़ी सी यहाँ भी आपको मिल जाएंगी, दिख रही है धारवाड़ क्रम की चट्टानें। कुडप्पा क्रम की चट्टानें हरा वाला दिख रहा है, ये कुडप्पा क्रम की चट्टानें हैं। ठीक, गोंडवाना क्रम की चट्टानें देखिए, ये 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 सब क्या है, ये गोंडवाना क्रम की ब्लू वाली देख रही है, ये वाला, ये गोंडवाना क्रम की चट्टानें हैं। तो यहाँ से परीक्षाओं में सवाल आते हैं और जब सवाल आते हैं तो लोग से प्राय गलती भी हो जाती है। अब हम लोग अपने सेशन की तरफ चलते हैं और सेशन में देखेंगे और पढ़ेंगे क्या क्या हमारे लिए और आपके लिए महत्वपूर्ण हो सकता है। इसमें सबसे पहला हेडिंग डालेगा आर्कियन क्रम की चट्टानें। कौन सी हेडिंग डालेंगे आप लोग? आर्कियन क्रम की चट्टानें। आर्कियन की चट्टानें में क्या पढ़ना है, ये पृथ्वी के ठंडा होने के बाद सबसे पहले इन्हीं चट्टानों का निर्माण हुआ।
पृथ्वी पर क्या हुआ था पहले हम जानते हैं, उत्तप्त गर्म था, आग की तरह था, फिर बारिश होती है, खूब बारिश होती है, फिर धीरे धीरे ठंडा होता है। तो वही मैग्मा के ठंडा होने जो सबसे पहली चट्टान बनी थी वो आर्कियन क्रम की चट्टानें थी। कौन सी क्रम की थी? ये आर्कियन क्रम की चट्टानें थी। अब इनका रूपांतरण हुआ और ये अपनी मौलिक रूप खो चुकी थी, इसलिए इसमें जीवाश्म नहीं पाए जाते। ये किस प्रकार चट्टान का उदाहरण है? ये आग्नेय शैल के उदाहरण है। और हम ये आप ही जानते हैं कि आग्नेय शैल में जीवाश्म नहीं पाया जाता। उसके दो कारण हैं। पहला कारण, जिस समय चट्टान बनी थी उस समय पृथ्वी पर कोई जीव नहीं था, पहला कारण हो गया, तो इसमें जीव नहीं है तो जीवाश्म नहीं होगा। दूसरा कारण, इतना ज्यादा गर्म उत्तप्त होता है, कोई भी जीवाश्म आएगा इसमें तो भी चट्टान बन जाएगा। ठीक है, तो इसमें अगर एग्जाम्पल की बात करें, ऊपर मैं आप दिखाया आपको ग्रेनाइट और नीस इसका सबसे बड़ा एग्जाम्पल उदाहरण था, आर्कियन क्रम की चट्टानें। दूसरी हेडिंग हम आप बनाएंगे धारवाड़ क्रम की चट्टानें। पहला आपका हो गया, अब आपके सामने आएगा दूसरा धारवाड़ क्रम की चट्टानें। आर्कियन जो आर्कियन क्रम की चट्टानें थी उनका अपरदन हुआ, मतलब आर्कियन क्रम की चट्टानों के अपरदन और निक्षेपण के बाद धारवाड़ क्रम की चट्टानों का निर्माण हुआ। इस चट्टान में भी जीवाश्म का अभाव था, इस चट्टान में भी जीवाश्म का अभाव था। अरावली पर्वत का निर्माण इन्हीं चट्टानों से हुआ है। परीक्षा में पूछ लिया जाता है कि जो अरावली पर्वत है इसका निर्माण क्या हुआ था? इसका जो निर्माण हुआ था वो धारवाड़ क्रम की चट्टानों से ही हुआ था। इसका नाम धारवाड़ क्यों पड़ा, आपके भी मन में आएगा। तो कर्नाटक के धारवाड़ जिले के नाम पर इस क्रम के, इस चट्टान का नाम धारवाड़ क्रम की चट्टानें पड़ा। ये चट्टान आर्थिक रूप से बहुत ही महत्वपूर्ण होती है। कारण क्या है? इसमें सोना, लोहा, मैग्नीशियम आदि बहुतायत पाए जाते हैं, इसलिए आर्थिक दृष्टिकोण से यह चट्टान जो है काफी हद तक महत्वपूर्ण है। आइए अब हम और आगे इसमें देखेंगे जो अगली क्रम की चट्टान है वो है आपकी कुडप्पा क्रम की चट्टानें। कुडप्पा क्रम की चट्टानों में आपको क्या-क्या पढ़ना और जानना है। धारवाड़ क्रम की चट्टानों के अपरदन और निक्षेपण के द्वारा कुडप्पा क्रम की चट्टानों का निर्माण हुआ। आंध्र प्रदेश में कुडप्पा जिले के नाम पर इस क्रम के चट्टान का नाम या इस तरह के चट्टान का नाम कुडप्पा चट्टान पड़ा, कुडप्पा क्रम की चट्टान पड़ा। इसमें भी जीवाश्म का अभाव था, जबकि अपरदन होने के बाद चट्टानों जब निर्माण निक्षेपण के बाद होता है तो उसमें प्रायः जीवाश्म पाए जाते हैं, लेकिन कुडप्पा क्रम की चट्टानों में भी जीवाश्म क्या था, अभाव रहा। ये आंध्र प्रदेश और राजस्थान में फैला। इसका विस्तार कहाँ पे है? आंध्र प्रदेश और राजस्थान में।
एग्जाम्पल की बात करें तो किस प्रकार चट्टान के उदाहरण इसमें, इसमें चूना पत्थर, संगमरमर, एस्बेस्टस आदि मिलता है। अगली चट्टान जो आती है वो विंध्यन क्रम की चट्टान आती है। कौन सी आती है? विंध्यन क्रम की चट्टानें आती हैं। इसका नाम उत्तर प्रदेश के विंध्याचल के नाम पर इसका विंध्यन चट्टान पड़ा नाम। ये छिछले सागर, नदी, नदी घाटियों में जल के निक्षेपों द्वारा इस क्रम की चट्टान का निर्माण हुआ। माने जो छिछला सागर था, माने कम गहरा सागर, नदी घाटी, नदी, इन सभी में जो जल निक्षेप हुआ उसके द्वारा विंध्यन क्रम की चट्टानों का निर्माण हुआ। इसमें मध्य प्रदेश का पन्ना, आंध्र प्रदेश का गोलकुंडा इस संरचना के अंतर्गत आते हैं जहां से हीरे मिलते हैं। माने हीरे कहां से मिलते हैं? मध्य प्रदेश के पन्ना, मध्य प्रदेश के पन्ना में हीरे मिलते हैं। मतलब अब समझ में आ गया कि विंध्यन क्रम के चट्टानों में हीरे मिलते हैं। आंध्र प्रदेश के गोलकुंडा में भी विंध्यन क्रम की चट्टानें हैं और जब वहां पे भी चट्टानें, वहां पे भी क्या हीरे मिलते हैं। तो इस संरचना के चट्टानों में हीरे मिलते हैं। इस चट्टानों में चूना पत्थर, चीनी मिट्टी, बलुआ पत्थर, डोलोमाइट आदि मिलते हैं। एक सवाल परीक्षा में देखिए से पूछे जाते हैं कि किस क्रम के चट्टानों में हीरे पाए जाते हैं, तो विंध्यन क्रम के चट्टानों में पाए जाते हैं। संगमरमर कुडप्पा क्रम की चट्टानों में मिलते हैं। ये सवाल परीक्षा में आते हैं। सांची का स्तूप विंध्यन क्रम की चट्टानों से बने हैं। लाल किला विंध्यन क्रम की चट्टानों से बने हैं। जामा मस्जिद विंध्यन क्रम की चट्टानों से बने हैं। इस तरह के सवाल आपके परीक्षा में खूब ज्यादा पूछे जाते हैं, इसलिए इसे रट लीजिएगा, याद कर लीजिएगा। अगली जो हेडिंग है आपको पढ़नी है, डालकर लिख सकते हैं, गोंडवाना क्रम की चट्टानें। किसकी? गोंडवाना क्रम की चट्टानें। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, यहां से बहुत बार सवाल आया है। उत्पत्ति मध्य प्रदेश के गोंड क्षेत्र में, इसलिए इसका नाम गोंडवाना क्रम की चट्टानें पड़ गई। इस क्रम की चट्टानों का निर्माण कार्बनीफेरस से लेकर जुरासिक युग के बीच में हुआ, मैंने शुरुआत में बताया। माने गोंडवाना क्रम की जो चट्टानें थी इसका जो निर्माण हुआ था वो कार्बनीफेरस से लेकर जुरासिक युग के बीच में हुआ। और कार्बनीफेरस युग में कार्बन की अधिकता थी और कार्बनीफेरस काल में प्रायद्वीपीय भारत में कई दरारों के निर्माण के फलस्वरूप जो बीच की भूमि क्या हो गई, धंस गई।
और वनस्पतियां उसमें दब गई। वनस्पतियों के दबे रहने से सालों साल, हजारों साल के बाद किसमें बदल गई? कोयले में बदल गई। तो इस क्रम की चट्टाने में सबसे ज्यादा कोयला मिलता है। माने गोंडवाना क्रम की चट्टानों में क्या मिलता है? कोयला मिलता है। ये सवाल परीक्षा में पूछे जा चुके हैं कि किस क्रम की चट्टान में, किस चट्टान में कोयला मिलता है। तो कार्बनिफेरस में बनी थी, समझ सकते हैं कि उस समय कोयला बनना शुरू हुआ था। भारत का अंठानवे परसेंट कोयला गोंडवाना क्रम की चट्टानें मिलती है। मतलब भारत का अट्ठानवे परसेंट कोयला कहां मिलता है? यही मिलता है। दामोदर नदी, दामोदर नदी, सोन नदी, महानदी, गोदावरी नदी की जो घाटियां में गोंडवाना क्रम की चट्टानें पाई जाती है, उसमें जो कोयला मिलता है वो इन्हीं क्रम की चट्टानों में, ये लिख लीजिएगा, याद कर लीजिएगा। फिर भी अगर आपके मन में कोई सवाल, कोई संशय तो पूछ सकते हैं, रट लीजिए। पूछा जाता है किस क्रम की चट्टानों में कोयला मिलता है, और जहां कोयला मिलता है उसमें हीरे भी मिलते हैं, इसलिए यहाँ पे भी हीरे मिलते हैं, विंध्यन क्रम में भी मिलते हैं और इसमें भी हीरे मिलते हैं। लेकिन सबसे ज्यादा कहाँ मिलते हैं? विंध्यन क्रम में मिलते हैं, जिसमें आपने पढ़ा ही है गोलकुंडा और पन्ना। अगला जो आपको पढ़ना है वो दक्कन ट्रैप पढ़ना है। ये क्रिटेशियस काल में दक्कन ट्रैप जो था, क्रिटेशियस काल में ज्वालामुखी क्रिया के बाद लावा के उद्गार से दक्कन ट्रैप बना था, इसलिए यहां पर बेसाल्ट चट्टान बना, ठंडा हुआ, आग्नेय शैल बनी मतलब बेसाल्ट बना, और फिर धीरे धीरे चट्टान टूट कर, क्योंकि चट्टानों के चूर्ण को मिट्टी कहते हैं, मिट्टी बनी। कौन सी मिट्टी बनी? काली मिट्टी बनी, जिसे हम कपासी मिट्टी कहते हैं, जिसे हम रेगुर मिट्टी कहते हैं। तो इस चट्टान के विखंडन के बाद काली मिट्टी का निर्माण हुआ, जिसे हम कपासी मिट्टी भी कहते हैं। ये इंपॉर्टेंट है, यहां से परीक्षा में सवाल आते हैं। ये क्रिटेशियस काल में पूछा जाता है, किस काल में? क्रिटेशियस काल में। परीक्षा में अगर प्रीवियस ईयर पेपर सॉल्व करेंगे तो आपको यहां से मिल जाएगा। टर्शियरी क्रम की चट्टानें, इसमें हिमालयी पर्वत श्रृंखला का निर्माण हुआ। टर्शियरी क्रम की चट्टानों में क्या होता है? हिमालयी पर्वत श्रृंखला का निर्माण होता है, जिसमें महान हिमालय, लघु हिमालय और शिवालिक हिमालय। महान हिमालय ओलिगोसीन काल में बना, लघु हिमालय मायोसीन काल में बना, शिवालिक हिमालय प्लायोसीन काल में बना। तो इस प्रकार हम लोगों ने चट्टान भूगर्भिक संरचना को एक तरह से पूरा पढ़ लिया। अगर आप चाहें तो हम जो नोट्स पढ़ रहे थे उस नोट्स को भी भली भांति रूप से क्रमवार रूप से पढ़ लें, ताकि आपका जो कॉन्सेप्ट है वो और अच्छी तरह से क्लियर हो जाए और आप कहीं भविष्य में गलती ना करने पाए।
तो उस क्रम को अगर हम देखें तो कुछ और महत्वपूर्ण चीज आपके पास आएगी, और अगर आप नोट्स बना रहे हैं तो कोशिश करिएगा इसमें पूरी तरह से नोट्स भी बना लीजिएगा। थोड़ा सा आपको रटना पड़ेगा, जरूरत पड़े तो स्क्रीनशॉट कर लीजिएगा। देखिए सिलेक्शन लेना है, तथ्यों को पढ़ना पड़ेगा, तथ्यों को समझना पड़ेगा। ऊपर जो मैंने पढ़ाया वही चीजें आपको इस नोट्स में मिल जाएंगी, थोड़ा सा अंतर है, और ये नोट्स आप टेलीग्राम पर कहीं से भी प्राप्त कर सकते हैं। तो यहाँ पर हम देखें अगर कुछ की पॉइंट आपको मिल जाएंगे, कुछ चीजें पढ़ने को मिल जाएंगी, कुछ चीजें समझने को मिल जाएंगी, और हम उन्हीं के आधार पर क्या करेंगे, इन तथ्यों को आगे लेकर चलेंगे। इनमें अगर हम बात करें, इनमें देखें हम तो देखिए क्या क्या चीजें हमारे और आपके सामने आती। देखिए सब लोग ध्यान से, भारत के जो भूगर्भिक इतिहास है समझने का प्रयास करेगा आप लोग, सभी लोग। भारत का जो भूगर्भिक इतिहास बहुत ज्यादा प्राचीन है, अभी मैंने ऊपर बताया क्या है, अत्यंत प्राचीन, माने बहुत ज्यादा प्राचीन है। यह प्री कैम्ब्रियन युग से शुरू होता है, जिसका जीवाश्म रहित संरचना, माने बिना जीवाश्म की संरचना से लेकर प्लिस्टोसीन हिमयुग, प्लिस्टोसीन कौन सा युग था, हिमयुग था। देखिए प्रश्न में, इस नोट्स में भी कई सारे प्रश्न बनेंगे के बाद तक की नवीनतम, नवीनतम जो क्या थी आपकी जलोढ़ संरचना का विकास हुआ, नवीन जो जलोढ़ संरचना थी। प्री कैम्ब्रियन युग में सबसे पहले गर्म वलित पदार्थ के ठंडे होने के द्वारा आधारभूत चट्टान के रूप में ग्रेनाइट के और नीच चट्टान द्वारा आर्कियन संरचना का विकास हुआ। माने आर्कियन क्रम की जो चट्टानें थी ऊपर हम लोगों ने पढ़ा, जिसमें क्या थी, ग्रेनाइट नीच थी, और ये जीवाश्म रहित, इसमें जीवाश्म नहीं था। और ये पहली चट्टान थी हमारे पृथ्वी की बात कर ले या भारतीय इस संरचना की, क्योंकि यहां से सवाल आपके आते हैं, इसलिए मैंने आपको पहले शुरुआत में ही अभी इस चीजों को बता दिया। जटिल संरचना होने के साथ साथ प्रायद्वीपीय भारत के अधिकांश क्षेत्रों में नीचे की परतों में चले जाने के कारण खनिज संसाधनों के भंडार की दृष्टि से महत्वपूर्ण महत्व होने के बाद भी आर्थिक दृष्टि से खनिज संसाधनों का दोहन अत्यंत कठिन कार्य। अब देखिए कहने का मतलब क्या है कि जटिल संरचना के साथ ये प्रायद्वीपीय भारत के अधिकांश क्षेत्रों में नीचे परतों में चली गई। चट्टान कहाँ चली गई, नीचे चली गई, और जब नीचे चली जाएगी उसे दोहन करके ऊपर लाना, संसाधनों का दोहन करना काफी मुश्किल हो जाएगा। वही ये बात कह रहा है। वहीं प्रायद्वीपीय भारत के दक्षिणी पर्वतीय क्षेत्र में नीलगिरी पर्वत के साथ बुंदेलखंड पठार और पश्चिम बंगाल के पठारी क्षेत्र में आज भी आर्कियन संरचना सतह पर नजर आती है। माने बुंदेलखंड पठार, वेस्ट बंगाल, इन सब जगह भी आर्कियन क्रम की चट्टानों में जो खनिज संसाधन है वो सतह पर दिखती है। आर्कियन संरचना भी आर्कियन ही चल रहा है। आर्कियन संरचना के अपक्षय से माने टूटने से प्राप्त अवसादों के निक्षेपण के द्वारा धारवाड़ चट्टान का या धारवाड़ क्रम की संरचना का विकास हुआ, जो जीवाश्म रहित अवसादी चट्टान से निर्मित चट्टान है। माने जीवाश्म रहित अवसादी शैल कौन थे? अब कौन सा आता है? धारवाड़ क्रम की चट्टान। इस संरचना में सबसे ज्यादा विकास कर्नाटक के धारवाड़ क्षेत्र में हुआ, जिसके नाते इसका नाम धारवाड़ क्रम की चट्टान पड़ी। अरावली पर्वत में छोटा नागपुर का पठार, शिलांग रेंज में भी धारवाड़ संरचना का विकास हुआ। देखिए कहाँ कहाँ, कर्नाटक में सबसे ज्यादा, उसके बाद अरावली में और छोटा नागपुर का पठार और शिलांग रेंज में भी धारवाड़ संरचना का विकास होता है। खनिज संसाधन के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण होने के साथ अवसादी चट्टान से निर्मित संरचना होने के कारण आर्थिक दृष्टि से खनिज संसाधनों का दोहन संभव है। माने आर्थिक दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण था और इसका दोहन भी संभव था। यहां से भी सवाल आपकी परीक्षा में खूब ज्यादा पूछे जाते हैं। धारवाड़ संरचना के बाद चूना पत्थर, धारवाड़ संरचना के बाद क्या है? चूना पत्थर चट्टान से निर्मित संरचना के रूप में कुडप्पा संरचना का विकास हुआ। धारवाड़ के बाद क्या आते हैं? कुडप्पा आती, चूना पत्थर से निर्मित संरचना कुडप्पा। यह भी जीवाश्म रहित अवसादी, यहाँ पे भी क्या था? जीवाश्म ही था, जीवाश्म रहित अवसादी चट्टान से हुआ, जिसका सर्वाधिक विकास आंध्र प्रदेश के कुडप्पा जिले से हुआ। इसके बाद अरावली, छोटा नागपुर का पठार, पालमी, शिवराय हिल भी इसका विस्तार है। ये परीक्षा में पूछा तो ये नोट्स आपको मिल जाएगी, इसलिए मैं बार बार कहता हूँ ये नोट्स आप प्राप्त कर सकते हैं। हाँ देखिए नोट्स के लिए मैं ये नंबर है E-Learning With Durgesh का, वहां से कॉल या व्हाट्सएप करके आप जानकारी ले सकते हैं कि मेरे द्वारा ये क्लासेज आप सभी के लिए निःशुल्क है। वीडियो को लोगों तक शेयर कर दीजिएगा, वो आपकी भी जिम्मेदारी है। एनसीईआरटी की नोट छह से लेकर बारह तक उपलब्ध है। कुडप्पा संरचना के बाद कौन सी? लाल बलुआ पत्थर और चूना पत्थर चट्टान से निर्मित संरचना के रूप में विंध्यन क्रम की चट्टान आई, जिसका जीवाश्म युक्त अवसादी चट्टान, माने जीवाश्म युक्त अवसादी चट्टान। इस संरचना का विकास विंध्यन पर्वतीय क्षेत्र में सबसे ज्यादा हुआ, जो धात्विक खनिज संसाधनों की दृष्टि से महत्वपूर्ण नहीं है, लेकिन भवन निर्माण के पदार्थों के भंडार की दृष्टि से इसका महत्व सबसे ज्यादा है। भवन निर्माण सबसे ज्यादा होता है, धात्विक खनिज इसमें नहीं है। अब यहाँ पे देखिए कैम्ब्रियन, ऑर्डिनियन, सिल्यूरियन और डिवोनियन सब काल बांटा गया है। तो ऊपर मैंने बताया था कार्बनीफेरस युग, कार्बनीफेरस युग मैंने ऊपर पढ़ाया था, जिसमें गोंडवाना चट्टान का निर्माण हुआ था। यह भू संचलन काल, जब भू संचलन हुआ और भू धसाव के कारण वनस्पतियों के दब जाने से खूब कोयला बना। मतलब वही कह रहा है कि भू संचलन के कारण धसाव हुआ और संरचनात्मक बेसिन कार्बनी अवसादों का निक्षेपण हुआ, जिसमें संरचनात्मक विकास की दृष्टि से महत्वपूर्ण नहीं, इसमें बिटुमिनस कोयला, दामोदर नदी घाटी बनी। अब देखिए प्लोसीन युग में कैम्ब्रियन से लेकर डिवोनियन तक का जो समय था वो संरचनात्मक विकास की दृष्टि से प्रायद्वीपीय भारत के लिए महत्वपूर्ण नहीं है, लेकिन कार्बनीफेरस प्रीमियम से युक्त से गोंडवाना संरचना का क्या होता है, विकास होता है। भूसंचरण के कारण धसाव की प्रक्रिया से संरचनात्मक बेसिन में कार्बनिक अवसादों का निक्षेपण होने के कारण गोंडवाना संरचना विकास हुआ। यह संरचना बिटुमिनियस कोयला, पूछा जाता है कौन सा कोयला, बिटुमिनियस कोयला। कोयला चार प्रकार का होता है और सबसे बेहतरीन कोयला, सबसे बढ़िया कोयला कौन सा होता है, कमेंट करके बताइएगा, सबसे अच्छी किस्म का कोयला। सर्वाधिक महत्वपूर्ण, इस आगे मैं पढ़ाऊंगा। इस संबंध में दामोदर महानदी, गोदावरी, सोन और नर्मदा के अफवाह क्षेत्र में भी दामोदर नदी बेसिन सर्वाधिक कोयला का भंडार यहीं पर दामोदर नदी घाटी में है। दामोदर नदी बेसिन कोयला के भंडार की दृष्टि से सर्वाधिक महत्वपूर्ण परीक्षा में पूछे जाते हैं। इसके बाद आप देखिए बेसाल्ट चट्टान का विकास हुआ, जिसमें शांत दरार ज्वालामुखी के कारण हुए थे, ये मैंने पढ़ा था। बेसाल्ट चट्टान हुआ और बेसाल्ट चट्टान के नाते काली मिट्टी, रेगुर मिट्टी, कपासी मिट्टी कहा जाता है, ठीक है, ऊपर मैंने इसको बारे में पढ़ा दिया था। फिर आगे देखेंगे सिल्वेनियन काल में टेटरी काल है और क्वाटनरी काल में उत्तरी मैदान और तटीय मैदान बने, यहाँ पे हिमालय बना, ऊपर मैंने आपको बताया था हिमालय कैसे बना। उसके बाद जो भारत की भूगर्भिक संरचना मैंने पढ़ा, वहां पे इसका मैप है, आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं। अब यहाँ कुछ और चीजें की पॉइंट जो आपको पढ़नी चाहिए, इसमें देखिए आर्कियन क्रम के चट्टान में क्या था, अगर प्री कैम्ब्रियन में देखा जाए ग्रेनाइट, नीस और लाल मृदा। धारवाड़ में लौह अयस्क धात्विक खनिज था, कुडप्पा क्रम चट्टान में चूना पत्थर, विंध्यन क्रम की चट्टान में भवन निर्माण सामग्री, गोंडवाना क्रम की चट्टान में कोयला, बेसाल्ट क्या था, काली मृदा कपास मेसोजोइक काल में थी। खनिज क्षेत्र में देखा जाए तो यहाँ पे पूरी पठारी क्षेत्र है, तो यहाँ पर भी जो था मैंने ऊपर समझा दिया, वही यहाँ पे अलग अलग डिवाइड करके दिया गया है। और दक्षिण पश्चिमी क्षेत्र में साउथ वेस्ट में देखें, कर्नाटक का दक्षिण पश्चिम भाग और गोवा इस क्षेत्र के अंतर्गत आता है। यहाँ पर मुख्यतः बहुमूल्य धात्विक खनिज जैसे गार्नेट, लौह अयस्क और क्ले मिलते हैं। विंध्य सतपुड़ा रेंज है, ये भी मैंने धारवाड़ रेंज ये भी मैंने पढ़ा दिया, अरावली रेंज भी मैंने पढ़ा दिया, ऊपर मैंने ऊपर पढ़ाया शायद आपको याद होगा, नहीं होगा तो इस नोट्स में आपको मिल जाएगा। इसके बाद खनिज संसाधन हम लोग को पढ़ना है। खनिज संसाधन परीक्षा की दृष्टि से महत्वपूर्ण है और हम चाहेंगे इस सेशन में खनिज संसाधन को पूरा कवर कर लें, और अगर आप थोड़ा सा प्रयास करेंगे तो ये टॉपिक पूरी तरह से क्लियर हो जाएगा। इसके बाद हम भारत के भौतिक विभाजन की तरफ बढ़ेंगे, जो परीक्षा के दृष्टिकोण से काफी अहम और इंपॉर्टेंट है। अब अगर मैं यहाँ पे बात करूँ खनिज संसाधन वर्गीकरण, तो यहाँ पर क्या क्या चीजें आती हैं, धात्विक और अधात्विक। धात्विक हम लोग को क्या पढ़ना है, लौह, अलौह, बहुमूल्य। लौह में क्या आएगा, लोहा, मैग्नीज, कोबाल्ट, इंपॉर्टेंट है, परीक्षा में सवाल आते हैं, मुख्य परीक्षा में भी आपकी भूमिका अदा करेंगे पूरी सीरीज। अलौह में क्या आता है, तांबा और सीसा, बॉक्साइट, मैग्नीशियम और जस्ता, इंपॉर्टेंट है, स्क्रीनशॉट कर सकते हैं आप। बहुमूल्य में सोना, चांदी और हीरा। तो हम अगर देखें तो धात्विक खनिज में अगर देखें वर्गीकरण दृष्टिकोण से, तो हम इसे तीन भागों में डिवाइड कर सकते हैं, जिसमें लौह, अलौह और बहुमूल्य। लौह में लोहा, मैग्नीज और कोबाल्ट है, अलौह में तांबा, सीसा, बॉक्साइट, मैग्नीशियम और जस्ता है। बहुमूल्य में अगर हम बात करें सोना, चांदी और हीरा है। अधात्विक खनिज की अगर हम बात करें तो अधात्विक में क्या क्या आपके आते हैं, कार्बनिक और अकार्बनिक। क्या क्या आते हैं, कार्बनिक और अकार्बनिक आते हैं, जिसमें कार्बनिक में कोयला, पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस। अकार्बनिक में चूना पत्थर, ग्रेफाइट, अभ्रक, और जिप्सम, एस्बेस्टस। अब यहाँ पे देखें लौह अयस्क में चौथा रैंक है भारत का। सबसे शुद्ध लौह अयस्क मैग्नेटाइट होता है, परीक्षा में पूछा जाता है। इंडिया में हेमेटाइट मिलता है, सिडेराइट और लिमोनाइट, माने मैग्नेटाइट, हेम-, हेमेटाइट, सिडेराइट और लिमोनाइट। सबसे शुद्ध जो होता है मैग्नेटाइट होता है, परीक्षा में पूछ लिया जाता है, आप प्रश्न याद कर सकते हैं, ये आपके सामने है। अगर हम बात करें लौह अयस्क, लौह अयस्क कहाँ कहाँ मिलता है, बहुत इंपॉर्टेंट है। लौह अयस्क उड़ीसा अगर हम बात करें, मयूरभंज, सुंदरगढ़, क्योंझर, परीक्षा में पूछ लेते हैं, मानचित्र बने रख के आप इसे देख सकते हैं, मानचित्र में इसे तैयार भी कर सकते हैं। छत्तीसगढ़ और महाराष्ट्र की अगर मैं बात करूं तो बैलाडीला में, चंद्रपुरा में, रत्नागिरी। झारखंड के लौह अयस्क सिंहभूमि और डाल्टनगंज। कर्नाटक और तमिलनाडु में चिकमंगलू बहुत ज्यादा पूछा जाता है, कुद्रेमुख परीक्षा में इंपॉर्टेंट है। किसके लिए संबंधित है? लौह अयस्क से संबंधित है। बेल्लारी किससे संबंधित है? लौह अयस्क से संबंधित है। चित्रदुर्ग किससे संबंधित है? लौह अयस्क से संबंधित है। सेलम किससे संबंधित है? किससे? ये कर्नाटक तमिलनाडु में फैला हुआ है, लौह अयस्क से। बहुत इंपॉर्टेंट है, आप इसे रट सकते हैं, बाकी आपकी मर्जी। हम आगे बढ़ते हैं। मैग्नीज उत्पादन में छठा रैंक है। इसके बारे में अगर हम देखें तो ये महाराष्ट्र, झारखंड, मध्य प्रदेश और उड़ीसा में। महाराष्ट्र में कहाँ कहाँ है? नागपुर, भंडारा और रत्नागिरी में। झारखंड में सिंहभूमि खनिज मैग्नीज के लिए। मध्य प्रदेश में बालाघाट और छिंदवाड़ा। उड़ीसा में सुंदरगढ़ और क्योंझर, आप इन्हें देख सकते हैं। तांबा में तीसरा स्थान है। झारखंड में अगर तांबा की बात करें, झारखंड में अगर हम देखें तांबा, देख लीजिए आप लोग, इंपॉर्टेंट है आपके लिए। झारखंड में अगर हम तांबा की बात करें तो सिंहभूमि हजारीबाग, मध्य प्रदेश बालाघाट और मलाजखंड। राजस्थान अगर हम बात करें तो खेतड़ी बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत ज्यादा परीक्षा में पूछा था खेतड़ी, रट लीजिएगा, ये राजस्थान तांबा के लिए प्रसिद्ध है। फिर क्या है? भीलवाड़ा, फिर अलवर और उदयपुर, बहुत इंपॉर्टेंट, इसे रटना चाहे रट लें, इसकी नोट्स आपको मिल जाएगी। बॉक्साइट पांचवा स्थान है, इसमें उड़ीसा में कालाहांडी, संबलपुर और कोरापुट है। गुजरात में क्या है? धागरबाड़ी, खेड़ा और कच्छ। झारखंड में रांची और पलामू है, बहुत इंपॉर्टेंट है। कर्नाटक तमिलनाडु में बेलगांव, नीलगिरी और सेलम है, रट लीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट है। जस्ता की अगर हम बात करें, राजस्थान हिंदुस्तान जिंक लिमिटेड जो जावर एकमात्र व्यापारिक खान है, उसके कहाँ पे? जावर में, जो हिंदुस्तान जिंक लिमिटेड के नाम से है। फिर राजस्थान के बाद जावर के बाद क्या है? भीलवाड़ा, राजस्थान में दो जस्ता की है। जम्मू कश्मीर में उधमपुर, बहुत इंपॉर्टेंट परीक्षा में पूछा जाता है, छोटा की मात्रा है। तमिलनाडु में क्या है? अर्काट है, दक्षिण अर्काट। सोना की बात करें तो कर्नाटक में अट्ठानवे परसेंट भारत में सोना मिलता है, मतलब भारत का जो सोना है अट्ठानवे परसेंट कहाँ पे है? कर्नाटक। कर्नाटक के कोलार, कर्नाटक में कहाँ कहाँ? कोलार, नंदीदुर्ग, हट्टी और चित्रदुर्ग, ये कहाँ पर है? ये सब कर्नाटक में है। झारखंड में सिंहभूमि और डालभूमि में सोना मिलता है। आंध्र प्रदेश में रामगिरी और रायचूर में। ये परीक्षा में पूछे जाते हैं, इसे रटना चाहे रट ले, आपकी मर्जी। अब बात करते हैं हीरा की। आंध्र प्रदेश में गोलकुंडा, कोहिनूर हीरे यहाँ पर मिले थे और कुरनूले यहाँ से भी हीरे हैं। पन्ना सतना, मध्य प्रदेश में कहा पन्ना और सतना में। महानदी घाटी में संभलपुर और चंद्रपुर, बहुत इंपॉर्टेंट है, परीक्षा में ऐसे पूछे जाते हैं। अभ्रक की बात करें, जिसे माइका कहते हैं, साठ परसेंट वर्ल्ड में सबसे ज्यादा भारत में मिलता है। अभ्रक परीक्षा के लिए इंपॉर्टेंट है, रट सकते हैं। आंध्र प्रदेश में गोदावरी नदी घाटी विशाखापट्टनम और नेल्लोर और गुंतुरु में मिलते हैं अभ्रक। राजस्थान में भीलवाड़ा, अजमेर में, बिहार में गया और मुंगेर में, झारखंड में हजारीबाग और कोडरमा हिल में, कोडरमा हिल में परीक्षा में पूछ लिए जाते हैं ये। शीशा, लेड, गैलेना से मिलता है लेड। राजस्थान में जावर हिंदुस्तान जिंक लिमिटेड, ऊपर मैंने पढ़ाया था, मोझी हमारा, और छत्तीसगढ़ मध्य प्रदेश में क्या है दुर्ग। जिप्सम की बात करें, राजस्थान में नब्बे परसेंट जिप्सम मिलता है भारत का, जिसमें बीकानेर, जोधपुर, नागौर, जैसलमेर, बाड़मेर। तमिल तमिलनाडु में क्या है, कोयम्बटूर है और रामानाथपुरम है। लिख रहे हैं, अगर नहीं साफ दिख रहा तो लिख लीजिएगा मेरी बात सुनकर। चांदी की बात करें तो राजस्थान का जावर माइंस है, कर्नाटक में चित्रदुर्ग और बेलारी है, आंध्र प्रदेश में कुडप्पा और गुंटरू है। चूना पत्थर की बात करें, आंध्र प्रदेश में कुडप्पा, राजस्थान में अरावली रेंज, तमिलनाडु में शिवराय और जावेदी, जम्मू कश्मीर और झारखंड में छोटा नागपुर और महानदी बेसिन। एस्बेस्टस की बात करें, झारखंड और राजस्थान में एस्बेस्टस मिलते हैं। परमाणु खनिज की बात करें, यूरेनियम, थोरियम और बोरेक्स। पूछा जाता है परमाणु खनिज क्या है, यूरेनियम, थोरियम और बोरेक्स। यूरेनियम क्या है, बिहार में जादूगोड़ा, ठीक, महाराष्ट्र में क्या है खांसी, मेघालय में, सॉरी मेघालय में खासी। थोरियम कहाँ है, कालीकट बंदरगाह पढ़ा होगा, मालाबार तट, जो मोनोजाइट बालू में मिलता है। यहाँ पे थोरियम कहाँ मिलता है, मोनोजाइट बालू है, बालू में मिलता है। बोरेक्स कहाँ मिलता है, जम्मू कश्मीर के लद्दाख। लद्दाख एक अलग केंद्र शासित प्रदेश है, तो इस समय लद्दाख पहले जम्मू कश्मीर में ही था, अब लद्दाख अलग केंद्र शासित प्रदेश है जो बोरेक्स में है। संगमरमर राजस्थान, मरकाना, नागौर बहुत इंपॉर्टेंट परीक्षा पूछा जाता है। मध्य प्रदेश के बैतूल भेड़ाघाट में मिलता है, आंध्र प्रदेश के विशाखापट्टनम में संगमरमर। क्रोमाइट उड़ीसा में सुकिंद्रा क्षेत्र कटक में अट्ठानवे परसेंट क्रोमाइट यहीं पे मिलता है। टंगस्टन राजस्थान डेगाना क्षेत्र में नागौर में, पैराइट बिहार के रोहतास में, कैवोलिन चीनी मिट्टी गुजरात, केरल और राजस्थान में, निकिल उड़ीसा में बानवे परसेंट सबसे ज्यादा उड़ीसा मिलता है, तीन सबसे ज्यादा निन्यानवे परसेंट छत्तीसगढ़ में मिलता है। डोमाइट उड़ीसा के सुंदरगढ़, मध्य प्रदेश के बालाघाट, झाबुआ, आंध्र प्रदेश कुडप्पा क्षेत्र, छत्तीसगढ़ के रायपुर और दुर्ग मिलते हैं। तो इस प्रकार हम लोगों ने देख लिया। अब इसके बाद एक छोटा सा यहाँ पर हम लोग उनके प्रमुख संयंत्रों को देखेंगे, कहाँ कहाँ क्या क्या चीजें मिलती हैं, ताकि परीक्षा के समय इन सब चीजों को पढ़ना समझना आपके लिए आसान हो जाए। और इस मानचित्र की एक अलग सीरीज हम लेकर आएंगे जहां पर पूरी मानचित्र की सीरीज को पढ़ेंगे। इसलिए जो भी साथी इस वीडियो को देख रहे हैं वो इसे पूरा पढ़ लें, समझ लें, और फिर भी अगर कोई समस्या, कुछ प्रश्न रह जाता है तब हमसे जरूर पूछेगा, क्योंकि इसके बाद की अगली टॉपिक हम एक क्रमवार रूप से आएंगे। तो ये मानचित्र का सीरीज हम एक अलग से रहेंगे भारत की भूगोल की सीरीज में, तो वहां पर हम इन चीजों को अलग से पढ़ेंगे। उद्योगों का वर्गीकरण क्या है, उद्योग हम लोग को पढ़ना है, ठीक है, कुछ चीजें इकोनॉमिक्स से मिलती जुलती हैं, फिर योजनाओं से जुड़ा हुआ, तो इस क्रम में हम लोग पढ़ते हुए आगे बढ़ेंगे। भारत के बृहद औद्योगिक क्षेत्र क्या है, ठीक है, ये भी हम लोग सिलेबस में है, लेकिन हमें क्रम में पढ़ेंगे। भारत में जो खनिज है क्या, अभी ऊपर हम लोगों ने जो पढ़ा है उसमें क्या क्या स्थान है, किस क्रम में कौन आते हैं, तो उस क्रम को भी हम लोग इस सेशन के बाद एक वीडियो लेक्चर में पढ़ने का प्रयास करेंगे। वैसे वीडियो काफी बड़ा हो जाएगा, इसलिए यहाँ पर हम लोग विराम देते हैं, फिर इस वीडियो को क्रम को आगे लेकर आपके साथ पढ़ते हुए बढ़ेंगे। तब तक के लिए वीडियो को शेयर करिएगा, लोगों को अभी तक नहीं जोड़ पाया तो आपका काम है जोड़ना। वीडियो को शेयर करिए, लाइक नहीं तो लाइक करिएगा, चैनल पर नए तो बेल आइकन दबा के रखिए, क्योंकि मानचित्र की सीरीज है और हम इस क्रम को आगे लेकर चलेंगे। मानचित्र की सीरीज मतलब भारत की भूगोल सीरीज चलेगी, फिर मानचित्र की सीरीज, तो जो चीज़ हम थियरी पढ़ रहे हैं मानचित्र के माध्यम से क्लियर करते हुए चलेंगे, ताकि आप ज़्यादा से ज़्यादा प्रश्नों को सही कर पाएँ और उसके उत्तर तक पहुँच सकें। मेरी शुभकामनाएं सबके साथ हैं। चैनल पर नए हैं तो बेल आइकन दबाइएगा, वीडियो को शेयर करिएगा और E-Learning With Durgesh इंस्टाग्राम को भी फॉलो करिएगा, फेसबुक पेज को फॉलो करिएगा, प्ले स्टोर से ऐप को डाउनलोड करिएगा। छह से बारह के एनसीईआरटी भी E-Learning With Durgesh उपलब्ध है, सारी चीज़ आपको एक ही जगह मिल जाएंगी। बस अपनी तैयारी को बेहतर करते रहिएगा। ठीक है, thank you, bye bye सभी को, बाय बाय, जय हिंद, जय भारत।